Hello students, last lecture में हमने देखा था कि Chromatic Aberration किस तरह से होता है और वो किन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, उसकी टाइप कितनी है। तो आज जो है हम longitudinal aberration के बारे में पढ़ेंगे और longitudinal aberration भी डिपेंड करेगा कि ऑब्जेक्ट को आपने इन्फिनिटी के ऊपर रखा है या आपने फाइनाइट डिस्टेंस के ऊपर रखा है। तो यहाँ पर भी आपके पास दो केसेस बनेंगे, एक तो आप ऑब्जेक्ट को रखेंगे इन्फिनिटी के ऊपर और दूसरा जो है आप ऑब्जेक्ट को अगर फाइनाइट डिस्टेंस पे रख रहे हैं तो दोनों जो, जो आपके पास कंडीशंस है, दोनों सिचुएशंस हैं, you will get two different formulas. तो आपको दो डिफरेंट फार्मूला मिलने वाले हैं। तो आज जो है हम जस्ट स्टडी करेंगे इन्फिनिटी पे अगर आपने ऑब्जेक्ट को रखा है then how can you calculate the longitudinal aberration. तो एक बार देखिएगा, मैं डायग्राम से आप लोगों को समझा देती हूँ कि लॉन्गिट्यूडनल और लेटरल एब्रेशन जो है एक्चुअली में आप इसको किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये हमारा जो है लेंस है, ऑब्जेक्ट को हमने यहाँ पर रख दिया और ऑब्जेक्ट आपको नज़र भी आ रहा है फाइनाइट साइज के ऊपर। ऑब्जेक्ट को हमने ए बी से रिप्रेजेंट कर दिया यहाँ पर। ऑब्जेक्ट से जो लाइट आ रही है लेंस के ऊपर, तो ऑब्जेक्ट पे लाइट डालेंगे पहले, वो रिफ्लेक्ट होकर लेंस के ऊपर आएगी, तो वो जो लाइट है वो वाइट लाइट है। और हमें ये पता है कि ऑब्जेक्ट से जब हमारे लेंस के ऊपर रेज आती हैं तो दो रेज ले लेते हैं हम। तो एक तो बड़ा आसान सा है, आप प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल ले लीजिए, तो ले ली हमने पैरेलल, तो ये वाली हो गई हमारी, इसको आप फर्स्ट नाम दे सकते हैं, इसको फर्स्ट रे कह दीजिएगा। दूसरी रे जो आपने नाइन्थ टेंथ में और ट्वेल्थ में पढ़ी थी, हमारे लिए बड़ा इजी था, पोल में से ले लीजिएगा। कैसे? क्योंकि पोल में से आप जानते हैं जो भी रे पोल में से जाएगी वो अनडेविएटेड जाएगी, सीधी आ जाएगी आपकी यहाँ पे, ठीक है, वो यूँ की यूँ पास आपके पास अनडेविएटेड पास हो जाती है। तो आप ये वाला केस भी ले सकते हैं। तो ये इजी वन है क्योंकि आप जानते हैं जो पैरेलल जाती है वो निकलती है आपके फोकस में से, तो यहाँ पर जो है हमारा ये हो गया फोकस, और ये रेड वॉयलेट कलर के लिए हो गया, और ये किसके लिए हो गया हमारा रेड कलर के लिए हो गया। तो ये पॉइंट एफ वी को रिप्रेजेंट करता है और ये पॉइंट किसको रिप्रेजेंट करता है, एफ आर को रिप्रेजेंट करता है। दूसरी रे जो है आप पोल में से पास करवा दीजिए और जैसे निकल रही है वैसे इसको सीधा जाने दीजिए, तो ये काम हो गया आपका। देखिए वॉयलेट कलर जो है यहाँ पर वॉयलेट कलर वॉयलेट कलर जो है मिलके यहाँ पर आपको ये जो ए डैश बी डैश नज़र आ रहा है, this is the position of your violet colour image, और ए डैश बी डैश ये साइज भी हो गया एक तरह से।
सिमिलरली ये जो हमारी रे है ये है रेड कलर की, तो ये रेड कलर वाली यहाँ आके आ रही है और ये देखिए अनडेविएटेड जो आ रही है वो भी यहाँ आके मिल जाएगी। तो ये आपका रेड कलर की इमेज आपको यहाँ मिलने वाली है। तो पोजीशन हो गई बी डबल डैश और साइज हो गया आपका A double dash B double dash. तो यहाँ देखिए पोजीशन भी की भी बात हो रही है और साइज की भी बात हो रही है। तो अगर हम पोजीशंस में से पोजीशन माइनस कर रहे हैं, यानी कि बी डबल डैश में से बी डैश माइनस हमने अगर कर दिया तो हम बात कर रहे हैं एक्स की, and this is our lateral chromatic aberration अगर आप एक्स को फाइंड आउट कर रहे हैं तो। दूसरा देखिएगा, हमारे पास B double dash A double dash red colour की इमेज का साइज है, बी डैश ए डैश हमारी वॉयलेट कलर की इमेज का साइज है। तो आपके पास इन दोनों इमेजेस के साइज में फ़र्क ही कितना है। आप ए डैश से प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, वो आपकी यहाँ इंटरसेक्ट कर रही है। तो अगर आप देखें तो आपकी B double dash A double dash इतनी ही तो बड़ी है Y A dash B dash से। तो this is the difference between the size of the images. तो अगर आप वाई निकाल रहे हैं तो इसका मतलब आप किसकी बात कर रहे हैं, आप यहाँ पर बात कर रहे हैं लेटरल Chromatic Aberration की। तो वाई निकल गया तो लेटरल Chromatic Aberration, और अगर एक्स निकाल रहे हैं आप तो this is our longitudinal chromatic aberration. तो यहाँ हमारे पास हमने इस चीज़ को रिप्रेजेंट किया भी है। एक्स जो है longitudinal Chromatic Aberration को रिप्रेजेंट कर रहा है और वाई जो है लेटरल Chromatic Aberration को रिप्रेजेंट कर रहा है। A dash B dash violet image थी, A double dash B double dash red image थी। Violet images form nearer the lens, already आप पिछले लेक्चर में देख चुके, रेड कलर की इमेज इससे पहले बनती है। और the images of the intermediate colours lie in between violet red images and their size increases from violet to red. तो ये यहाँ तक की बात जो है हम हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर यहाँ तक हम डिस्कस कर चुके हैं। तो अब जो नई चीज़ हम यहाँ पर आज पता लगाएँगे वो ये है, अगर हमने इन्फिनिटी के ऊपर ऑब्जेक्ट को रख दिया तो जो longitudinal Chromatic Aberration है वो वैल्यू क्या होगी और वो किन फैक्टर्स पर डिपेंड करेगा। इसका मतलब हमें ये पता लगाना है कि इन दोनों इमेजेस के बीच, पोजीशन के बीच का डिफरेंस कितना रहेगा। तो सोचिएगा, अगर आप इन्फिनिटी पे रख रहे हैं ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट से वाइट लाइट आ रही है तो जो वॉयलेट कलर है वो एफ वी पर, यानी कि focal length of violet colour पे, और जो रेड कलर है वो एफ आर के ऊपर कन्वर्ज हो जाएगा, वहाँ पर इमेज बना देगा। तो different images different focal length के ऊपर बन जाएँगी। तो different colours images are formed at different points along the axis of the lens.
तो ये आपके पास जो है एक्सियल Longitudinal Chromatic Aberration कहलाता है। तो यही डिफरेंट डिफरेंस का ही पता लगा रहे हैं हम। उसके बाद देखिएगा the distance between red and blue colour image gives the measure of longitudinal aberration. तो हम मान रहे हैं if the object is at infinity then the images will be formed at focal length. आप जानते हैं यही बेसिक है, अगर यू की वैल्यू इन्फिनिटी है तो v is equal to F हो जाता है। सो the axial aberration, तो एक्सियल एब्रेशन का पता कैसे लगाएँगे? अब इमेज बन रही है एक एफ आर के ऊपर और एक एफ बी के ऊपर, ब्लू कलर की इमेज कंसिडर कर रहे हैं, तो एफ आर और एफ बी का डिफरेंस पता लगा लीजिए, वही हमारा एक्स था और यहाँ पर हमें यही पता लगाना है। तो यही हमारा Longitudinal Chromatic Aberration है। तो अब देखिएगा, तो उसके लिए पहले एफ आर की वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। तो एफ आर की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हमें फॉर्मूला लगाना पड़ेगा one by F is equal to mu minus one, one by R one minus one by R two. तो this is the formula of thick lens. तो अब यहाँ देखिएगा एफ आर, एफ को हमने रिप्लेस कर दिया एफ आर से, क्योंकि रेड कलर के लिए फोकल लेंथ जो है वो एफ नहीं है, एफ आर है। रेड कलर के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू नहीं है, म्यू आर है, और ये दोनों चीज़ें आपकी सेम ही रहती हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर इसमें कोई फ़र्क नहीं आता। ब्लू कलर के लिए ये आपके पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू भी हो गया और फोकल लेंथ आपकी एफ भी हो गई। ये आपकी चीज़ें दोनों की दोनों क्या रही, सेम रही। अब हमने यहाँ पर देखिए क्या किया है, हमें यही डिफरेंस ही तो चाहिए ना, F R minus F B. तो हमने क्या किया, हमने इन दोनों इक्वेशंस को वन बाय एफ आर और वन बाय एफ बी, क्योंकि हमें पता है एफ बी इज स्मॉलर, तो one by F B is greater as compare to one by F R. तो इसी वजह से एफ बी में से वन बाय एफ बी में से आप डिफरेंस कर रहे हैं, माइनस कर रहे हैं वन बाय एफ आर को। तो जब आप ये वैल्यूज पुट करेंगे तो आपको ये वाला रिजल्ट यहाँ पर बहुत ईजिली मिल जाने वाला है। तो mu B minus mu R और ये आपका common one by R minus one by R two मिल जाएगा। अब ये फोर्थ इक्वेशन देखिएगा, ये fourth equation mean focal length को रिप्रेजेंट करती है। ये फोर्थ इक्वेशन में ये mean focal, uh, mean refractive index है। R one radius of curvature of the first surface, R two radius of curvature of the second surface. और ये जो मीन की जब हम बात कर रहे हैं तो इसका मतलब जो सेवन कलर्स हमने लिए थे, सेवन कलर्स का जो आपके पास, अ, सेवन कलर्स में आप देखेंगे कि lambda one plus lambda two up to lambda seven divided by seven करके जब आप मीन वेवलेंथ निकालते हैं तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग ही मीन फोकल लेंथ भी आ जाती है, मीन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी आ जाता है। तो जब हम ये निकालते हैं वैल्यू तो that lambda comes to be approximate equal for the yellow colour. तो इसका मतलब ये जो हमारे पास है एफ की वैल्यू मीन फोकल लेंथ है येलो कलर के लिए और म्यू की वैल्यू मीन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपका किस चीज़ का है, येलो कलर का है।
तो यहाँ पर हम इस चीज़ को क्यों यूज़ करना चाह रहे हैं, हम इस वजह से यूज़ करना चाह रहे हैं कि अगर हम अपनी इस इक्वेशन के अंदर इस इक्वेशन को म्यू माइनस वन से मल्टीप्लाई और म्यू माइनस वन से अगर हम डिवाइड कर दें तो ये देखिएगा ये चीज़ हमारी बड़ी इजीली ऐड हो जाएगी। तो इस इक्वेशन में म्यू माइनस वन मल्टीप्लाई और म्यू माइनस वन डिवाइड कीजिए तो mu minus one into one by R one minus one by R two की जगह वन बाई एफ ईजिली बहुत ईजिली पुट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में देखिए हमने यही किया है, आपने मल्टीप्लाई किया, आपने डिवाइड किया और ये जो आपकी टर्म आई है ये टर्म आपकी और कुछ नहीं है, this is your one by F, ये आपकी वन बाई एफ है। उसके बाद हमने एक जो है अजम्पशन यहाँ पर और डाल दी है कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए। One by F B that is focal length of blue colour and focal length of red colour. Red colour की फोकल लेंथ ज़्यादा है, ब्लू कलर की कम है, दोनों को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो मीन फोकल लेंथ के स्क्वायर के अप्रोक्सीमेट ये आ जाता है। तो इस टर्म को आप एफ स्क्वायर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये आपकी एफ स्क्वायर हो गए। तो क्या क्या चेंजेस हो गए, F R minus F B तो एज इट इज़ रहा, ये आपका एफ का स्क्वायर हो चुका, mu B minus mu R as it is रहा, mu minus one as it is रहा, लेकिन ये जो पूरी टर्म है ये आपकी कितनी होगी, वन बाई एफ। तो यहाँ पे देखिए आप इस एक एफ को कैंसिल आउट भी कर सकते हैं और ये हमने नेक्स्ट स्टेप में किया भी है और इस एफ को हम यहाँ पर ले आए। तो यहाँ पर देखिएगा ये जो mu B minus mu R और म्यू माइनस वन है इसको हम dispersive power of the lens से रिप्रेजेंट करते हैं। This is the formula for the dispersive power of the lens. तो ये पूरा का पूरा आपका ओमेगा से रिप्रेजेंट हो जाएगा। तो ओमेगा इंटू एफ, तो ये आपके पास किसके इक्वल आ गया, दिस इज योर एक्स, और यही आपका क्या था, Longitudinal Chromatic Aberration. तो longitudinal chromatic aberration is equal to product of the dispersive power and the focal length, mean focal length of the lens. तो ओमेगा हमारा किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, डिस्पर्सिव पावर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये है हमारा एक सिचुएशन कि जब ऑब्जेक्ट को आपने इन्फिनिटी पे रखा था, then this will be the formula. सीधा न्यूमेरिकल अगर हमें मिल रहा है तीन नंबर का तो वो इसी तरह से पूछा जाएगा कि आपको निकालनी है एक्स की value F R minus F B की, और ये देखिए ओमेगा दे रखा हो और एफ दे रखा हो, तो सीधा क्या करना है, मीन फोकल लेंथ को डिस्पर्सिव पावर से मल्टीप्लाई कर दीजिए and you will get your longitudinal chromatic aberration. तो हैव अ नाइस डे और हैव अ ग्रेट डे। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इसी का सेकंड पार्ट देखेंगे कि जब ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे ना रख के फाइनाइट डिस्टेंस पर रखा जाता है तो lateral, uh, sorry longitudinal chromatic aberration का जो रिजल्ट है वो किस तरह से वेरी करेगा।